Hi Sakhis, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ फ्रंट के स्टाइल के साथ साथ दो हेयर स्टाइल शेयर करने वाली हूँ और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर करने वाली हूँ। चलिए देखते हैं वीडियो को। ये फर्स्ट स्टाइल है और इसको मैंने डेकोरेट किया है, वो भी बता रही हूँ मैं। और ये सेकंड स्टाइल है, इसको मैंने अलग तरह का तरीके से डेकोरेट किया है, बस फ्रंट का स्टाइल सेम ही है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने मांग टीका लगाने के लिए सेंटर की पार्टिंग करी है और यहाँ पे एक छोटी सी पॉनिटेल बनाऊंगी जिसमें कि मांग टीका को अटकाना होता है। तो इस तरह से क्राउन एरिया से एक पॉनीटेल लिया है। ये जो स्टाइल है इसमें पफ क्रिएट नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी बहुत सुंदर लगता है ये वाला स्टाइल और बहुत आसान तरीके से आप यहाँ पे बना सकते हो। तो एक छोटी सी पौनी बनाने के बाद यहाँ पे आपको टीके को इस तरह से लेना है और स्ट्रेट आप सामने मिरर रखना जब भी किसी को तैयार करो, उसमें आपको स्ट्रेट नज़र आएगा और उसको एक बॉब पिन की सहायता से उस पोनीटेल में छोटी सी जो पोनीटेल हमने बनाई है उसके साथ सेट कर देना है। तो बहुत आसान तरीके से इस तरह से टीका सेट हो जाता है। अगर टीके की लंबाई छोटी है तो आप उसमें काला रंग का धागा जोड़ सकते हो, ठीक है। और अब फ्रंट की स्टाइल बनाने के लिए इस तरह से आप थोड़ा सा, मैंने थोड़ा क्रिम्पिंग किया है बालों को, आप भी क्रिम्पिंग कर सकते हो और नहीं भी कर सकते तो भी ये वाली स्टाइल अच्छी बनती है। बस हेयर स्टाइल जब बनाना हो उस दिन आपने कंडीशनर नहीं लगाना है, बस ओनली शैम्पू लगाना है अपने बालों में। छोटे छोटे से टिप्स हैं, अगर आप फॉलो करते हो तो इस तरह से देखिए चिमटी की सहायता से मैं एक एक जो ट्विस्ट कर रही हूँ बालों की लेयर, उसको मैं चिमटी की सहायता से एक साथ रख लूँगी, उसके बाद लास्ट में क्लिप लगाऊंगी। ऐसे में पिन कम लगता है, इस तरह से अगर आप करते हैं ना तो पिन्स की कम लगता है। वैसे एक एक करोगे तो कम, चार अगर बनाओगे तो चार से पाँच पिन लग जाएगा आपके। वैसे यहाँ पे सिर्फ दो पिन से भी आप सिक्योर कर सकते हो, क्योंकि बैक में मैंने वो एक क्लचर लगाया है जो कि सेटिंग क्लिप्स टाइप का है, तो आप सेटिंग क्लिप्स का भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से चार मैंने फ्रंट से एक तरफ बनाया है, बाकी के बालों को मैंने इस तरह से छोड़ दिया है। तो ये जो फ्रंट का स्टाइल है ना, ये भी बहुत आसानी से बहुत अच्छी तरीके से आप बना सकते हो। ये देखो कितना प्यारा सा आया है। अब दूसरी तरफ भी हम इस तरह से बना लेंगे। उसके पहले हम इस, इस क्लचर को निकाल करके पिन्स को लगा देंगे। तो पिन्स को क्रॉस में लगाना है, पहले एक पिन लगाइए और उसके बाद फिर आप दूसरा पिन दूसरी साइड से लगाइए। देखिए दूसरी साइड से लगा रही हूँ तो ये क्रॉस जैसा हो गया। कैसे क्रॉस करना है, इस तरह से आपको क्रॉस करके पिन को लगाना है, तो आपका स्टाइल जो है खुलेगा नहीं, बाल बाहर आएंगे नहीं। इसी तरह से हमने दूसरी तरफ भी कर लेना है। अब हमने दाईं तरफ बालों को मोड़ा था, तो अभी फिर से हम दाईं तरफ ही बालों को मोड़ेंगे जिससे कि एक जैसा लुक आए। और आपको अगर थोड़ा सा बाउंसी लुक चाहिए तो इस ट्विस्टिंग वाले जो लेयर है उसको आप थोड़ा सा पुल कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए किस तरह से मैं दूसरी तरफ भी इसको क्रिएट कर रही हूँ। दोनों तरफ क्रिएट करने के बाद इनको पिन से सिक्योर करना है।
तो ये हो गई फ्रंट की स्टाइल और आप इस पर थोड़ा सा स्प्रे भी मार सकते हो। और उसके बाद बैक की जो स्टाइल है ये बहुत ही इजी है। सेंटर टू बैक की पार्टिंग करनी है और दो पॉनीटेल बना लेने हैं। तो ये देखिए सेंटर से बैक की पार्टिंग हुई है, पार्टिंग थोड़ी सी ठीक नहीं हुई है तो उसको मैं ठीक कर लूँगी। नहीं भी ठीक करेंगे तो भी पीछे से दिखेगा नहीं। तो इस तरह से आपने दो लो पोनीटेल करनी है। ये लो बन बना रही हूँ मैं, जिस जिससे कि आप जिसको कि आप गजरे से किसी भी तरह से डेकोरेट करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। और ये ना बगैर डोनट किसी एक्सटेंशन का यूज़ किए हुए आप इस तरह की स्टाइल बनाओगे तो भी काफ़ी हैवी सा लुक आ जाता है। बाल मीडियम है, ना ज़्यादा मोटे हैं ना ज़्यादा पतले हैं, लेकिन जूड़ा बहुत ही प्यारा बना है। तो इस तरह से दो लेयर लेनी है और इस तरह से ट्विस्ट कर करके नीचे में एक रबर बैंड से सिक्योर कर देना है। तो दोनों तरफ आपने इसी तरह से बनाना है। एक बन गया, अब इसको रबर बैंड से हम सिक्योर कर देंगे। उसके बाद दूसरी तरफ का भी हम इसी तरह से बना लेंगे। अब हमने ऊपर के रबर बैंड में इस चोटी को इस तरह से फंसाना है जैसे कि मैं फंसा रही हूँ। तो इस तरह से आसान हो जाता है। एक दो लूप से बन जाएंगे आपके। ये देखिए दो लूप से बन गए ना। अब एक लूप में दूसरे लूप को इस तरह से घुसाते हुए आपको दोनों छोरों को पकड़ना है और इस तरह से फैला लेना है जूड़े की शक्ल में। अब ये देखिए जूड़े की शक्ल आ गई ना। अब इसको हमने पिन से सिक्योर कर लेना है। आप चाहें तो बॉब पिन लगा सकते हैं या फिर आप जूड़ा पिन भी लगा सकते हैं। दोनों से बहुत अच्छी तरह से सिक्योर होता है। अब हम इन दोनों के नीचे के रबड़ को खोल लेंगे। यहाँ पर इस तरह से रबड़ को खोलने के बाद हमने यहाँ पे दूसरा एक रबड़ लगा देना है दोनों को इकट्ठा करते हुए। इससे क्या होगा, आपका जूड़ा थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। यकीन मानिए बहुत कम समय में ये वाला जूड़ा स्टाइल बन जाता है। अगर पार्लर में बहुत भीड़ भाड़ हो तो आप इस तरह के जूड़ा को ट्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से जूड़ा की, की शक्ल आ गई और अब नीचे के बालों को हम इस तरह से ले जाते हुए जूड़ा पिन बॉब पिन की सहायता से सिक्योर कर देंगे। बॉब पिन बहुत टाइटली बालों को पकड़ लेता है, तो इसलिए जब छोटे बाल आप सिक्योर कर रहे हो तो आप बॉब पिन का यूज़ कर सकते हैं। जो छोटे मोटे बाल निकले हैं उसको आप सेट कर दीजिए। तो ये जूड़ा जो है आपका कंप्लीट तैयार हो गया। अब इसको थोड़ा सा पुल कर लेंगे हम और उसके बाद देखिए कि कितना प्यारा सा लुक आया है। सामने से तो बहुत अच्छा लग रहा था, कैमरे में ये लुक उतना पकड़ में नहीं आया है। उसके बाद कोई भी एसेसरीज़ लगा दें आप। ये वाली एसेसरीज़ मैंने लगाई है तो ऊपर जो क्लिप्स मैंने लगा रखे थे ना बॉब पिन, वो कवर हो गया। उसके बाद ये बटरफ्लाई वाली मैंने छोटी वाली क्लिप से जूड़ा को सेट कर दिया है। तो बहुत फटाफट से ये जूड़ा बन जाता है, इसमें जो ज़्यादा टाइम लगता है। ये है इसका फाइनल लुक। तो ये वाला फर्स्ट वाला स्टाइल कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं सेकंड स्टाइल की ओर। फ्रंट से हमने वही रखा है और बैक साइड से एक पॉनीटेल बना दिया है हमने। हाई पॉनीटेल बनाया है थोड़ा सा।
उसके बाद जो नीचे के बाल जो आपके इधर उधर फैले हुए हैं ना, उसको हेयर स्प्रे की सहायता से इस तरह से सिक्योर कर देना है। तो अगर हेयर स्प्रे नहीं है तो आप थोड़ा सा पानी का यूज़ कर लो या हाथों में एलोवेरा जेल ले लो, उससे भी बालों को आप सेट कर सकते हो या फिर हेयर जेल आता है आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद दो भागों में बालों को बांटना है। दो भागों में बांटने के बाद उसमें रबर बैंड से इसको सिक्योर करना है थोड़ी दूरी पर। तो इस तरह से रबर बैंड लगा करके मैंने सिक्योर कर दिया है। यहाँ पे छोटे छोटे रबर बैंड का आप यूज़ करना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दोनों इस तरह से हमने कर लेना है। अब ये दो बन गया। अब इसको ऊपर की ओर ले जाना है और उंगलियों से थोड़ा सा ट्विस्ट करते हुए इस तरह से आपको जहाँ पे रबड़ है ना वहीं पे आपको जूड़ा पिन लगाना है। ये देखिए फिर से मैं दिखा रही हूँ, इस तरह से ट्विस्ट करा है और इसको इस तरह से करते हुए वहाँ पे एक रबर बैंड लगा देना है। बहुत आसानी से ये भी सिक्योर हो जाता है, ज़्यादा जूड़ा पिन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, रबर बैंड पे ही लगाना है आपने। और इस तरह से ये वाला हो गया। अब दूसरा वाला भी हम कर लेते हैं। दूसरे वाला को भी इसी तरह से उंगलियां रखते हुए ट्विस्ट करना है और ट्विस्ट करते हुए वहाँ पे रबर बैंड लग, जहाँ रबर बैंड लगा है वहाँ पे आपको जूड़ा का पिन लगा देना है। जूड़ा पिन या बॉब पिन जो भी चाहें आप इस तरह से लगा दें, ठीक है। और उसके बाद दोनों को फैला करके दोनों को इस तरह से जोड़ दें। तो ऊपर वाला तो बन गया और अब नीचे वाला हमने कैसे बनाना है उसके लिए हमने इस तरह से नीचे के बालों को लेना है और उसको दो भागों में बांटते हुए ही हमने एक रबर बैंड इधर लगाना है और दूसरा रबर बैंड हमने दूसरी तरफ लगाना है। तो दो रबर बैंड इस तरह से लग गया। अब इसको, इस रबर बैंड को हमने बीच से खोलते हुए इसमें इस तरह से निकाल लेना है। दोनों तरफ हमने इसी तरह से कर लेना है और अब हमने इन दोनों को भी जूड़े की शक्ल देनी है। या तो आप इस तरह से कर लो या फिर आप आगे थोड़ा सा पुल कर लो। पुल करने से इसमें थोड़ा सा वॉल्यूम आ जाएगा और एक को दूसरी तरफ, दूसरे को पहले वाले की तरफ लगा देना है। तो इस तरह से दोनों को हम अभी सिक्योर कर दें। यहाँ भी जहाँ पे रबर बैंड है ना, जूड़ा पिन हमने वहीं पे लगाना है। रबर बैंड के ऊपर अगर जूड़ा पिन लगाते हो तो एक ही जूड़ा पिन से आपका काम चल जाएगा, ज़्यादा आपको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत अच्छी तरह से ये सेट हो जाएगा। उसके बाद जो रेस्ट बाल है उसको हम जूड़े में एडजस्ट कर देंगे। तो इस तरह से जूड़े में एडजस्ट कर दीजिए और वहाँ पे जहाँ पे आपने एडजस्ट करा है वहाँ पे एक आप पिन लगा दीजिए, जूड़ा पिन लगा दीजिए या फिर बॉब पिन लगा दीजिए, तो बहुत अच्छी तरह से ये सेट हो जाता है। इस तरह से मैं ट्विस्ट थोड़ा सा करके अंदर की ओर घुसा करके उसमें एक जूड़ा पिन लगा दूंगी तो ये भी सिक्योर हो जाएगा। उसके बाद जो थोड़े बहुत बाल बचे हैं उसको भी आप जूड़ा पिन की सहायता से सिक्योर कर लीजिए। यहाँ पे आप इनविजिबल पिन भी लगा सकते हो या फिर जूड़ा पिन भी लगा सकते हो। अब देखिए कितना प्यारा सा स्टाइल यहाँ पे बनकर रेडी है। अब हमने इसको डेकोरेट करना, इसकी डेकोरेशन के लिए हमने यहाँ पे येलो कलर का साइड में बहुत स्टाइलिश ये हेयर एसेसरीज़ लिया है और इसको इस तरह से मैं सिक्योर कर दूंगी। तो इसके अंदर इसमें दोनों तरफ ना एक लूप सी बनी होती है, देखिए होल सा एक बना होता है, उसमें से आप इनको लेना है और इस तरह से आपको फिक्स कर देना है। तो ये देखिए येलो कलर का था ये हो गया। और अब थोड़ा सा हेयर स्प्रे मार रही हूँ मैं, जिससे कि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। और इस पर भी मैं छोटे छोटे वाले जो बटरफ्लाई वाले क्लिप्स थे वो लगा दूंगी। तो ये है जूड़ा का फाइनल लुक। होप की video पसंद आई होगी।